अगर आपके मोटर साइकल में इगनिशन को लेकर कुछ प्रावल्म आ रही है तो हो सकता है कि स्पार प्लक्स के ऊपर कुछ कार्बन डुपाजिट हो चुका होगा या फिर आपके मोटर साइकल में माइलेज को लेके कुछ इशू आ रहा है तो स्पार प्लक्स के रिप्लेस करने के बाद आपका ये जो इशू है वो स्वाल हो सकता है आज की वीडियो में रॉयल इंफिल क्लासिक 350 ट्विन स्पाक इंजिन जिसमें दो स्पार प्लक लगे होते हैं लेफ्ट और राइट सैंड में तो उन दोनों स्पार प्लक को हम घर पे खुद ही किस तर से रिप्लेस कर सकते हैं इसके प्रोसेजर के बारे में मैं आपको दि इस टाइब के वीडियो में अपलोड करता रहता हूं तो अपने आगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीज़े और वीडियो आच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरू कीज़ेगा तो चलिए हम देख लेते है कि किस तरग से रॉय इंफिल क्लासिक 350 ट्वीन सब्सक इंजिन में स्पार्प्लग को रिप्लेस्ट किया जाता है। राइड साड़ का जो सपार्प्लग है उसे निकलने के लिए हमें 16 mm के सॉकेट की जरूत होगी। जो लेफ साड़ का सब्सक्राइब कर से निकलने के के लिए प्रॉपर स्पेस मिलना बहुत ही ज़रूरी है ताकि हम आराम से स्पार फ्लक्स को चेंज कर पाएं फ्रंट सिट को किस तरह से रिमू किया जाता है तो इससे जानने के लिए आप मेरे पुरानी वीडियो देख सकते हैं मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे तरब खीचना है उससे पहले शूर कीजिएगा कि फ्यूल टैंग को लेकर जितने भी कनेक्शन होते हैं जैसे फ्यूल पाइप या फिर फ्यूल गेज का सॉकेट तो उन्हें पहले रिमूट जरूर कीजिएगा देखे ये बहुती आसनी से बहर आ गया ये रहे नए स्पार प्लक्स इन्हें मैंने सर्विस सेंटर से लिया है इनका पार्ट नंबर और प्राइस चेक कर लीजे जी या दोस्तों ये एक ए बॉक्स में दोनों स्पार प्लक आते हैं इसमें से एक छोटा होता है और एक बड़ा ये जो स्पार प्लक है ये बड़ा वाला स्पार प्लक है जो इंजिन के लेफ सैड में लगेगा और ये जो दूसरा स्पार प्लक का है छोटा वाला वो इंजिन के राइट सैड में इंस्टॉल होगा आप देख सकते ही कि ये कितने क्लीन है पूराने वाले स्पार प्लक को इनी की तरह क्लीन केसे किया जाए तो इसकी उपर में वीडियो ज़रूर बनने वाला हूँ तो चलिए पूराने वाले स्पार प्लक को रिमू करके इन दोनों को इंस्टॉल करते हैं पहले हम right side के spar plug को निकालते हैं spar plug को निकालने के लिए उसके उपर जो suppression क्याप होती है उसे सिर्फ हमें उपर की और खीचना है right side के spar plug को निकालने के लिए हमें 16 mm के spar plug socket लगेगा अभी हमें anti clockwise इसे गुमाना है एक बार लूज होने के बाद आप हाथ से ही इसे गुमा कर निकाल सकते हैं यह देखें दोस्तो spar plug बहार निकल आया इस spar plug के उपर आप देख सकते हैं कि कितना carbon deposit हो चुका है और यही वज़े है कि पूरा spark ठीक से generate नहीं होता है और इसके वज़े से ignition में दिक्कत आती है या फिर motorcycle misfiring करती है और इसी वज़े से engine का जो performance है वो कम हो जाता है यहाँ पर आप नय और पुराने spar plug में difference क्या है वो अच्छी तरह से देख सकते है चलिए अभी यह जो नया spar plug है उसको हम install करते हैं नया spar plug को install करते वोग हमें ये ध्यान रखना है कि उसे पहले हाथ से ही tight करना है ताकि उसकी जो चूडिया है वो अच्छी तरह से बैट जाए बाद में आप इसे ratchet से tight कीजे और जबी वे आप इसे tight करेंगे तो पूरा दम लगा के इसको tight नहीं करना है नॉर्मल ही force जो है इसमें आपको use करना है tight करने के लिए और इसके बाद suppression क्याप को वापस लगा दीजे ये देखिए दोस्तों हो गया इसे बस middle में रखिएगा ये side is done हो गई अभी उस side का replace करते है हमें same procedure apply करनी है इसके उपर की जो suppression क्याप है उसे पहले निकालिए इस spar plug को निकालने के लिए हमें 21 mm के spar plug socket की ज़रूरत होगे चलिए आभी हम इसे निकालते हैं इसकी भी हालत वैसी है जैसे right side वाले spar plug की है अभी के लिए मैं ये जो पुराने spar plug है इनको मैं fake नहीं रहा हूँ उन्हें मैं अच्छी तरस से clean करने के बाद जबी भी मैं long ride पे जाऊंगा तो इन्हें मैं जब backup spar plug के तोर पे यूज करने वाला हूँ चलिए अभी नए वाला spar plug को install करते हैं सेम प्रोसीजर पहले हाथ से tight कीजे और फिर ratchet से इसको tight कीजे याद रखेगा का आपको ज़्यादा फोर्स नहीं लगाना है यह कोई bolt नहीं है दूसरे जगह का हमें इसे normal ही फोर्स अपलाए करके tight करना है और फिर इसके suppression के आपको आप वापस लगा दीजें फिल्ट एंग को लगाते हैं और एक बार start करके देख लेते हैं फ्यूल पाइप को connect कीजिए यह दे के दोस्तो हमने successful इस पार फ्लक्स को replace कर दिया है बहुत ही आसान है दोस्तो आप इसे खुदी ही घर पे कर सकते हैं इसके लिए आपके पास बस प्रॉपर टूल होने चाहिए और थोड़ असा confidence जो आप इस चैनल के वीडियो देखने के बाद आपको आ जाए रहा है मैं कोई mechanic नहीं हूँ लेकिन अगर मैं यह कर सकता हूँ तो आप भी डेपिनिटली इससे कर सकते हैं करें कि प्यंद्धधैर बूbird को अजाए लाक होगा अगरे वीडियो आपको प्लीज इस वीडियो प्लिइस वीडियो को लाइक कीज़े और और अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल से जल इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए और साथी में बेल नोटिफिकेशन आइकॉन के उपर क्लिक करके अल को जुरू सिलिट की जागा ताकि जैसे मैं वीडियो को अपलोड करू तो उसका नोटिफिकेश कर दो